नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त आपका साथी चंदलजीश शर्मा हमने आपको खबर दिखाई थी शहादरा इस्थित बाबरपूर रोड पे जहाँ पे चारुगुप्ता नाम की एक महिला जिसके उपर सैक्रों महिला उन्हें आरोप लगाए हैं कि करीब 500 करोड का घपला किया हुनोंने उनके किट्टी के नाम से लाखो करोड रूपय लिये गए हैं और उसके बाद एक भी रूपया उनको वापिस नहीं किया जा रहा उसके बाद उनको धंकी उनको मारना पीटना या उनके साथ बत्तमी जी की नौबत आई है यह हम नहीं कह रहे यह वो लोग कह रहे हैं जिन्होंने एलिगेशन लगाए हैं उसके आगे खड़े हो गई थी कि किसी भी कीमत पे हम जीश जिप्ची के अंदर चारुगुपता को लेने नहीं देंगे वो हमारे साथ पैलल चलें आखिर उनको यह वी आईपी ट्रीटमेंट क्यो दिया जा रहा है मगर आप इसमें जब सब्सक्र बड़ेट निकल के आ रही है वो यह है कि चारुगुपता को जब कोट में पेस किया गया तो आप चारुगुपता को जेल भेर दिया गया है पूरी खबर हम आपको विस्तार से बताते हैं और आप देखे कि इसमें नई अपडेट अब क्या निकल के आई है हमने आपको खबर दिखाई थी कि बुद्वार को यानि 4 सितंबर को शहादरे के बाबरपुर रोड पे किस तरीके से हंगामा होता है इसमें सैकड़ों की संख्याओं में महिला पहुंसती है और चारुगुपता के खिलाफ जम कर प्रट्रस होता है ये भी बाद चलता है कि चारुगुपता उनके पती और उनके बेटे द्वारा लोग के साथ हाथा पाई होती है और लोग भी गुस्से में काफी कुछ करते हैं मगर इसके बाद पुलिस जोकि सहादा थाने के अंतरगत आता है ये केस यहाँ पे पहुंसती है चारुगुपता को अपने साथ सहादा थान लेके जाती है मगर यहाँ पे महिलाएं एक साथ एकठी होके इस गाड़ी को इस PCR वैन को रोक लेती हैं जिसमें किसी भी कीमत पे उसको आगे बढ़ने के लिए वो उसके आगे खड़ी हो जाती है इन महिलाओं के होसले के आगे पुलिस भी सांथ हो जाती है काफी देर की मन मसकत के दा द्वारा पुलिस से यहाँ पे काफी गर्मा गर्मी के द्वारा उसके बाद जाके कहीं शुलिशन निकलता है कि हम इनको थाने लेके चलने आप लोग आईए मगर यह महिलाओं थी लगाता पुलिस से बेड़ रही थी कह रही थी कि यह किसी भी कीमत पे गाड़ी के अंदर नहीं जाएंगी हमारे साथ इसी रोड़ पे चलेंगी आखीर जो इस तरह के काम करता है उसका जिरू स्कान निकल जाए रोड़ पे उसको क्यों न दिखाए जाए ताकि लोग को पाचलें यह किस तरह के काम करती हैं इसी कड़ी में काफी यहां गर्मागरी मी हुई मगर पुलिस ने इनको काफी समझाने के बाद इस बात पे राजी किया कि हम थाने लेके चल रहे हैं और आप हमारे साथ सहाद्र थाने आइए इसके बाद ये सभी महिलाएं राजी होती हैं और सभी सहादा थाने पहुचती हैं पूरे दिन पूरी रात सहादरे थाने के बाहर ऐसा ही हंगामा चलता है सैकड़ों की संख्याओं में महिलाएं रात तक अपने परिवार के साथ वही रुकी रही उनका साफ कहना था इस पे हम किसी भी कीमत पे सांत नहीं वैठेंगे या तो कारवाई होगी या फिर हम यही पे हंगामा करते रहेंगे मगर हम सहादरा पुलिस की भी तारीफ करते हैं कि उन्होंने भी किसी तरी किसी कोई कोता ही नहीं परती महिलाओं की हर कंप्लेंट को उन्हें सीरेस लिया और हर कंप्लेंट को उन्होंने रेइस्टर्ट किया सबके उन्होंने कहा कि अपने अपने बयान दर्ज करके दीजिए जिसमें सैकडों की संख्याओं में यहाँ पे यानि सहादा थाने में लोगों ने complainant दी और सभी को इसमें attach किया गया इसी कड़ी में आज करकर डुमा कोट में उनकोilla कीया गया यानि पार्ज तारीक को उनको पेस किया गया चारुकुपता को पेस किया जिसमें काफी बड़ी संख्या में लोग भी पहुंचे हलाकि अभी काफी लोग डरे हुए हैं कि आखिर हमारे पैसे कैसे मिलेंगे अगर कोई बात होती है जेल चली आती है तो आखिर यह बवाल जो हो रहा है इस पे हम कैसे अपने आपको समझा लेंगे मगर यह बात अगर करें तो लाखो नहीं कई सो करोड का मामला निकल के आ रहा है और जिस तरीके से लोग अपनी बात रख रहे हैं उससे तो लगता है कि अभी यह दो ढ़ाई सो लोग हैं यह तो हजारों की संख्या में हैं और अगर इसकी सही सजाच हो सबी लोग निकल के सामने आएं, कंप्लेंट दें, तो यह कई सो करोड का मामला है खेर, करगडुमा कोट ने आज चारुगुपता को दो दिन के लिए हिरासत में भेज दिया है आप देखिए, यह वही चारुगुपता हैं, जिन्होंने लाखो करोडो इधर से उधर किये हैं और लोगों के पैसे देने में अब आनाकानी कर रही है इसी कारण यहाँ पे काफी हंगामा होता है और इनके खिलाख इतनी बड़ी संख्या में महिलाएं, यहाँ एक अत्रित होती है मगर आखिर इनके पैसे क्यों नहीं दिये जा रहे हैं, क्यों इनको महीनों से, कई-कई महीनों तक चक्कर कटवाई जा रहे हैं ऐसी भी सूत्रों के हवाई से ख़बर मिली है, कि कई लोगों ने आत्माहत्य करने कोशिस की है कई लोग बहुत परिसान हुए हैं, कई लोगों ने इनके ऑफिस में आके हंगामा भी किया है मगर पैसे देने के नाम पे ये साफ मना कर देती है कि आपको जो करना है करिए जैसा करना है करिए बस इसी बात पे यहां बात बिगडी और उसके बाद थाना पुलिस सब कुछ हुआ मगर अब यहां पे करकरडुमा कोट के द्वारा इनको दो दिन की हिरासत में भेद दिया गया है और फिलाल ये जेल में है अब आगे कारवाई चल रही है और पुलिस साफ साफ कह रही है कि हम कोई भी वैक्ती अगर आता है अपनी बात रखता है कंप्लेंट देता है तो हम हर व्यक्ति की complaint रेश्ट करेंगे हर व्यक्ति की complaint को सुनेगे अटैज करेंगे और इसमें जो भी कारवाई होती है वो किसी कीमत पर की जाएगी हमें सिर्फ लोग complaint तो दें यदि आप लोग complaint नहीं दोगे तो बिना complaint के हम कारवाई कैसे करेंगे आप लोग सामने तो आईए इसी कड़ी में सहादरे के ठाने में बड़ी संख्या में अब महिलाएं पहुच रही है और वो लगातार अपनी कंप्लेंट लिखके दे रही है और पुलिस भी उनकी सभी कंप्लेंट को सुन रही है इसी केस में जोड रही है और आगे कारवाई क वो बड़ी कारवाई के लिए आगे बढ़ रही है और इन महिलाओं ने भी अपना दमखम दिखाया किसी भी कीमत पर या पीछे हटने को राजी नहीं है जब हमारी टीम ने इन से बात की तो उन्हें साफ कहा आर पार होगा या तो ये पैसे देंगी या फिर ये अंदर जा यहां सहाद्रे की जो पुलिस है वो भी लगातार इनकी बात सुन रही है लोगों को आस्वासन दे रही है और लगातार कारवाई पे कारवाई कर रही है उन्हीं ने आज उनको कोट में पेस किया और सहाद्रा थाना इस समय हर तरीके से महिलाओं के साथ खड़ा है और उन् कारवाई में और आगे आएंगे सामने आएंगे चीजे बढ़ेंगी और अभी यह केस आगे और बढ़ता रहेगा जिसमें कई लोगे कंप्रेंट पर भी अभी एक्शन होना है तो हम भी इस खबर को आपको दिखा रहे हैं अगर आप लोग कहीं भी ऐसे किसी भी केस में फसे हैं तो यह खबर आपके लिए भी है इसको देखिए, शेयर करिए और अगर आप लोग इन महिलाओं में से किसी को भी जानते हैं तो आप इनके कॉंटक्ट में यह अगर आपके पैसे हैं तो आप भी अपनी बात को रख सकते हैं मगर जिस तरीके से इन महिलाओं ने सैकड़ों की नहीं इस समय हजारों के संख्याओं में महिलाए लगाटार इनके खिलाफ आ रही है और चारुग उपता के लिए बहुत बड़ी मुसिबत होने वाली है और इसका एक ही समाधान है या तो ये पैसे दें या केस दर्ज करा ही दिया है और इसके बाद अब एलिगेशन लगाने के साथ साथ पुलिस कारवाई भी हुई है और पुलिस ने भी यहां पे हम साफ साफ कहते हैं कि पुलिस ने भी यहां पे बहुत अच्छी कारवाई की है महिलाओं का सपोर्ट क्या है और इस पे लीगल ए कैसे इशू ना आएं। हम इसमें सहादरा थाने के सभी पुलिस कर्मियों को बताएंगे कि उन्होंने किस त्रीके से काम किया और उनकी मैनत ही रंग लाई है कि उन्होंने हर व्यक्तिक कंप्लेंट लिखी है और वो कह भी रहे हैं कि कोई भी है जिसके भी द्वारा इसमें कंप्लेंट देनी है वो दे सकता है हम सबकी कंप्लेंट ले रहे हैं और इस पे जो भी एक्शन बनेगा हम जरूर लेंगे एन भारत टीवी डिल्ली